BCCI के कड़े विरोध के बावजूद आईसीसी बोर्ड के ज्यादातर सदस्यों ने पुनर्गठित राजस्व वितरण मॉडल के पक्ष में मतदान किया है. विश्वसनीय सूत्रों के अनुसार भारत को सिर्फ श्रीलंका से समर्थन मिला, जबकि इस मामले को लेकर जब मतदान के लिए रखा गया तो जिम्बाब्वे अनुपस्थित रहा. पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका, वेस्टइंडीज, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया सभी ने राजस्व वितरण में बदलाव और संचालन ढांचे में बदलाव के पक्ष में मतदान किया. दुबई में चली बैठक के बाद ये फैसला हुआ. दो हज़ार सत्रह आईसीसी बोर्ड मीटिंग में आमदनी के बंटवारे के अलावा और भी कई अहम बातों पर फैसला हुआ. दो हज़ार चौदह के बिग थ्री मॉडल जिसके तहत आईसीसी की आमदनी में सबसे बड़ा हिस्सा भारत, फिर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया को मिलता था, उसके खिलाफ खुद इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया भी खड़े थे. बैठक के बाद आईसीसी चेयरमैन शशांक मनोहर ने कहा कि आज आईसीसी और दुनिया भर में क्रिकेट के भविष्य के लिए अहम दिन था. दो हज़ार चौदह में स्वीकृत बातों को बदलने को लेकर वर्किंग ग्रुप के संवैधानिक और वित्तीय बदलाव के प्रस्ताव को आईसीसी बोर्ड ने मान लिया है और अब हम सब एक साथ इसे अप्रैल में आखिरी प्रारूप देंगे. दो हज़ार चौदह में एन श्रीनिवासन के कार्यकाल में जो प्रस्ताव लाया गया था उसके मुताबिक BCCI को दो हज़ार तेईस तक आईसीसी से चौंतीस सौ करोड़ रुपए की कमाई होती, जिस पर कई देशों को ऐतराज था. इसके पीछे श्रीनिवासन का तर्क था कि इन तीनों देशों से ही सबसे ज्यादा कमाई होती है, इसलिए इनका हक भी ज्यादा बनता है. लेकिन शशांक मनोहर ने आईसीसी में पद संभालने के बाद इस प्रस्ताव को गलत बताया. BCCI की आपत्ति के बावजूद संशोधित संविधान और वित्तीय मॉडल को मंजूरी मिल गई है. मॉडल की कुछ बातों पर कुछ आशंकाएं भी हैं, जिस पर देखना होगा कि BCCI का अगला कदम क्या होगा. देखते रहिए DB Live.